महिलाओं को सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने के उद्देशी से मुंबई सायन में अंतराष्ट्रिय महिला दिवस हर्शोललास के साथ मनाया गया। इस कारेक्रम में मुख्य रूप से संस्था के सयुक्त प्रशासिका, राजयोगिनी संतोष दीदी जी, माउंट आबू हेड़ क्वार्टर्स महिला विंग की कॉडिनेटर, राजयोगिनी दॉक्टर सविता दीदी, मशहूर अभिनेत्री सो वर्शा उस गावकर, इस कारेक्रम में समाज के विभिन वर्ख के कर्तबगार 18 महिलाओं को विशेश सम्मानित किया गया, आदर्निय संतोष दीदी जी ने बहुत ही रिमनीक्ता से उपस्थित महिला जंसमुदाय को समझाया कि परिवार को खुशाल बनाने में उनका योगदान कितना वही डॉक्टर सविता दीदी ने महिला वर्ख को अपने अंदर के गुनों का विकास कर आगे बढ़ने की प्रेरणा दी तो ये बहुत आवश्यक है कि अगर हम खुशाल परिवार चाहते हैं या अपने जीवन को खुशाल रखना चाहते हैं तो हम अपने आग को समय दें सो वर्षा उस गावकर जी ने कहा कि वो समाच के हर वर्ख की महिलाओं का उद्धार करना चाहती है और ये कार्य ब्रम्हा कुमारीज के साथ मिलकर ही कर सकती है रेखा भातखंडे जी ने विशेश महिलाओं को हाईजिन और शुदह खान पान के उपर ध्यान खिचाया बी के माला बहन ने सभी को संस्था की गतिविदियों से अवगत कराया नित्य प्रस्तुती से सभी का मनोरंजन भी किया गया कार्यक्रम के अंत में बी के वंदना दीदी ने सबको राजयोग की गहन अनुभूती भी कराये